हर शनिवार सुबह लिली और उसके पिता मिस्टर पार्कर की एक खास परंपरा थी। वे नाश्ते के लिए स्थानीय बेकरी जाते थे। यह लिली के हफ्ते का सबसे पसंदीदा हिस्सा था। छोटी सी दुकान में हमेशा ताजी ब्रेड और मीठी पेस्ट्री की खुशबू रहती थी और लिली बड़ी सावधानी से अपनी पसंदीदा चॉकलेट क्रॉइसेंट चुनती थी। एक शनिवार लिली ने देखा कि उसके पिता कुछ ज्यादा ही शांत थे। क्या सब ठीक है पापा? उसने चिंता भरी आंखों से पूछा। मिस्टर पार्कर हल्के से मुस्कुराए, लेकिन एक लंबी सांस ली। सप्ताह भर काम में मुश्किलें थीं बेटा, लेकिन चिंता मत करो, मैं ठीक हूं। लिली ने कुछ देर सोचा और फिर उसके मन में एक विचार आया। नाश्ता खत्म करने के बाद उसने सुझाव दिया कि वे पार्क में टहलने चलें। ताजी हवा से मदद मिलेगी पापा, उसने एक दृढ़ मुस्कान के साथ कहा। वे बड़े बड़े ओक के पेड़ों के नीचे से गुजरते हुए टहलते रहे, हर तरह की बातें करते रहे। लिली ने अपने स्कूल, दोस्तों और जिस नई किताब को वह पढ़ रही थी उसके बारे में बताया। जब वे झील के पास पहुंचे तो मिस्टर पार्कर का चेहरा नरम पड़ गया। वे झुककर लिली को गले लगाते हुए बोले, तुम हमेशा मेरा मूड बेहतर कर देती हो। लिली मुस्कुराई, इसके लिए ही बेटियां होती हैं। उस पल में उनका बंधन पहले से भी अधिक मजबूत हो गया।